हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Sachin education hub पर। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं Workmen Compensation policy की। तो दोस्तों ये Workmen Compensation policy को लेने के लिए या इसके पीछे क्या-क्या कंडीशंस हैं उनके बारे में आज हम बात करेंगे स्पेशली। तो सबसे पहले अगर हम इसके थोड़ी सी इंट्रोडक्शन के ऊपर ध्यान दें तो क्या कहा जाता है कि जो Workmen Compensation एक्ट है वो मैंडेटरी है हर एक एम्प्लॉयर के लिए, ताकि वो जो Workmen Compensation policy है उससे आप, अ, मतलब उसका इस्तेमाल करके जो एम्प्लॉयज़ है उसको प्रोटेक्शन दे सके। The workmen's compensation policy cover the legal liability faced by the employer if the employee dies और become disabled during the course of employment. In case कहीं पे काम करते एम्प्लॉय, एम्प्लॉय की डेथ हो जाती है या फिर एम्प्लॉय को कुछ ऐसा मतलब नुकसान हो जाता है जिससे एम्प्लॉयर को भरना पड़े, तो उससे बचने के लिए Workmen Compensation policy का इस्तेमाल किया जाता है। In case of any employment related injury और death, the employer is liable to compensate the employee. अगर कहीं पे एम्प्लॉय, अ, एम्प्लॉयमेंट के दौरान एम्प्लॉय को कोई इंजरी वगैरह ज़्यादा हो गई है तो उस केस में एम्प्लॉयर क्या करेगा, that is compensate करेगा। उसकी फै-, अगर तो एम्प्लॉय है तो ठीक है, अगर एम्प्लॉय नहीं है या उसकी डेथ हो गई है तो उसकी फैमिली को उसका कंपनसेशन ज़रूर देगा। The workmen's compensation policy cover this liability giving, uh, giving the employers financial relief. जो ये पॉलिसी है वो एक तरीके का फाइनेंशियल रिलीफ है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं है। मतलब एक अगर किसी की जान चली जाती है तो उसके पीछे कुछ कंपेंसेशन दिया जाता है, यानी फाइनेंशियल रिलीफ दिया जाता है कि उसके जाने से कोई उसकी फैमिली को, अ, ज़्यादा प्रॉब्लम ना आए। या फिर अगर एम्प्लॉई है उसे उसके पास इतना नहीं है तो उसके जितनी भी इंजरी हुई है उसका सारा खर्चा या उसको खर्चे या उसकी इंजरी के लिए जो भी कंपेंसेशन बनता है अगर वो दिया जाए तो उससे भी वो फाइनेंशियल रिलीफ महसूस करता है। ठीक है, तो ये तो हो गया। अब हम कंडीशंस के ऊपर ध्यान देते हैं। तो कंडीशंस क्या, हाँ, मतलब क्या क्या रोल है इसके अंदर, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थिंग है कंडीशंस इसके अंदर। आईआरडीए ने मतलब कुछ कंडीशंस फाइनलाइज की हैं कि अगर आपने डब्ल्यूसी पॉलिसीज़ के बेनिफिट लेने हैं, यानी Workmen Compensation policy के बेनिफिट लेने हैं, तो आपको कुछ कंडीशंस पूरी करनी पड़ेंगी। आपके सामने नंबर 1 लिखी हुई है, the policy covers accidental death, permanent disablement यानी फुली और पार्शियल, टेम्परेरी डिसेबलमेंट फुली और पार्शियल, और personal injuries suffered by the employees. आपको पता है, आपने अगर ये, अ, मतलब समझना है Workmen Compensation एक्ट तो ऑलरेडी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में साथ में दे दिया जाएगा, या फिर मैंने बहुत पहले ये वीडियो डाली हुई है, वहाँ से इसके बारे में समझ सकते हो। तो ये पॉलिसी तभी फुलफिल मानी जाएगी, इसका बेनिफिट तभी माना जाएगा अगर इसमें कुछ ऐसा केस है जो कि एक्सीडेंटल डेथ है या परमानेंट डिसेबलमेंट है या टेम्परेरी डिसेबलमेंट है, चाहे वो फुली और पार्शियल है या फिर पर्सनल इंजरी है, तो ये सारी चीज़ें होने के बाद ही इस पॉलिसी का इस्तेमाल करके हम फ़ायदा ले सकते हैं। देन आता है the death और the injury should occur during the course of employment and because of the nature of employment. ठीक है जी, जो डेथ या इंजरी हुई है वो एम्प्लॉयमेंट के दौरान हुई जा, होनी चाहिए, तभी इसका आप फ़ायदा ले सकते हो पॉलिसी का। If the employee suffer any of the covered contingencies outside the scope of employment, coverage would not be available. अगर वो कहीं पे एम्प्लॉयमेंट के बाहर कहीं पे उसको नुकसान होता है या एम्प्लॉयमेंट के दौरान नहीं होता कुछ भी उसे, तो वहाँ पे ये पॉलिसी का इस्तेमाल करके कोई बेनिफिट नहीं यूज़ किया जा सकता। ठीक है। The WC policy covers disability lasting for more than three days after the accident. ज़्यादातर आपको अगर इसका बेनिफिट लेना है तो जो WC policy है यानी Workmen Compensation policy है, उसकी डिसेबिलिटी ज़्यादा से ज़्यादा more than three days after the accident, accident से भी तीन दिन बाद तक की होनी चाहिए। यानी जिस दिन एक्सीडेंट हुआ है उसके तीन दिन बाद, अगर तीन दिन बाद तक भी अगर वो पर्सन ठीक नहीं हुआ तब WC policy का इस्तेमाल आप कर सकते हो, यानी Workmen Compensation policy का इस्तेमाल आप कर सकते हो और बेनिफिट ले सकते हो। The policy covers legal cost incurred by the employer in case of lawsuit filed by the employee only after consent from the insurance company. देखो जी, अगर पॉलिसी का आपने कहीं पे इस्तेमाल करना है तो वहाँ पे क्या होना चाहिए, ऐसा केस होना चाहिए जहाँ पे लीगल कॉस्ट जो एम्प्लॉयर है मतलब उसे देनी पड़ गई, क्योंकि जो एम्प्लॉई है उसने क्या कर दिया, इंश्योरेंस कंपनी के साथ कंसेंट लेकर एम्प्लॉयर के ख़िलाफ़ क्या कर दिया, केस कर दिया। तो उस केस में वहाँ पे भी एम्प्लॉयर क्या कर सकता है, इस लीगल कॉस्ट को ख़त्म करने के लिए या कवर करने के लिए इस पॉलिसी का इस्तेमाल कर सकता है। ठीक है, पॉइंट्स इजी हैं। There is an exclusion list in the workman compensation policy. The policy does not cover contingencies suffered due to exclusions. देखो जी, अब क्या कहने की कोशिश की गई है कि जितने भी एम्प्लॉई हैं, मतलब जो एक्सक्लूजन लिस्ट यानी जिन्होंने बहिष्कार, इसका हिंदी में मतलब होता है बहिष्कार करना, तो अगर ऐसी चीज़ें हैं तो उसकी लिस्ट अलग से होनी चाहिए और कोई भी पॉलिसी अगर आप इसका बेनिफिट लेना चाहते हो तो वह एक्सक्लूजन्स के रिगार्डिंग नहीं होना चाहिए, यानी बहिष्कार उसमें नहीं होना चाहिए। फिर आता है मतलब the provisions of the workman compensation act 23 fixes the limit of the sum insured and its amendment. 1923 compensation act, workman compensation act में कुछ लिमिट सम इंश्योर्ड की और इसकी अमेंडमेंट्स फिक्स की गई हैं। These limits are also revise from time to time. In case of contingency the claim depend on the maximum and minimum limits of sum insured applicable at the time of claim. और अगर आपने इस पॉलिसी का बेनिफिट लेना है तो आप जितनी अमाउंट दी गई है उसके बेस पर ही ले सकते हो और उसकी अमेंडमेंट्स के ऊपर ही देखकर दे सकते हो या ले सकते हो, ठीक है। तो मिनिमम मैक्सिमम लिमिट्स उनमें जितनी दी गई है उतने तक ही आपका काम चलेगा, उससे ज़्यादा आप ऊपर नीचे नहीं कर सकते। इसके अलावा कुछ अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी आते हैं इस पॉलिसी के अंदर जो कवर होते हैं, जैसे कि आ, बात करें अगर आपने डब्ल्यूसी पॉलिसी की कवरेज को इस्तेमाल करना है, क्लेम लेना है, मतलब अपने क्लेम को मीट करने के लिए, तो वहाँ पे क्या होगा, the insurance information bureau of the India fixes premium for each type of occupation. जो इंश्योरेंस इंफॉर्मेशन सेंटर है उसने क्या किया है, इंडिया के प्रीमियम एक फ़िक्स कर दिया हर एक ऑक्यूपेशन के लिए। यानी अगर हम बात करें तो कितने फिक्स कर दिया, थाउजेंड सम इंश्योर्ड, मतलब thousand rupee Indian national rupee में आपने उसे कन्वर्ट करके बता दिया, that is thousand sum insured के वे में I N R, ठीक है जी। देन पहला पॉइंट तो समझ आ गया ऑक्यूपेशनल प्रीमियम के बारे में, मतलब उन्होंने कहा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं टू मीट टू क्लेम, मतलब जो हमें ज़रूरी है कि इस पॉलिसी को लेने से पहले ध्यान रखना है। तो इस पॉलिसी के लिए सबसे पहला प्रीमियम हो गया। दूसरा है work workers and employees covered under the workman compensation policy should take due safety measures to avoid possible contingencies. जो वर्कर्स एंड एम्प्लॉयज़ हैं जानबूझ के इस पॉलिसी का इस्तेमाल करने के लिए नहीं होने चाहिए उनको, बल्कि क्या करना होगा, सेफ्टी मेजर्स अपनाने चाहिए अगर कुछ ऐसा हो रहा है और ये पॉसिबिलिटी पॉसिबल कंटीजेंसीज ना हो, ये ध्यान में रखना है और अवॉइड की जाए। If any contingency occur due to non compliance, अगर फिर भी गलती से आपकी वो कोई गलती होती है, यानी आपकी कंटीजेंसी अकर होती है सेफ्टी मेजर्स के बावजूद, the claim wouldn't be paid, तो फिर आप क्लेम नहीं ले सकते इस पॉलिसी के अंदर, ठीक है जी। Unless consent is obtained from the insurance company, the organization doesn't pay for the claim to the employee. Unless, जब तक इंश्योरेंस कंपनी से कंसेंट नहीं किया लिया जाएगा तब तक ऑर्गेनाइजेशन अपना क्लेम उस एम्प्लॉय को नहीं दे सकती, ठीक है जी। कंसेंट के बाद ही ये सब कुछ किया जा सकता है कि इंश्योरेंस कंपनी मान गई है कि ये केस कैसा है या Workmen Compensation policy को पूरा कर रहा है या नहीं, ठीक है। फिर आता है the insurance company should be intimated immediately if there is a claim. अगर इंश्योरेंस कंपनी है, मतलब insurance company should be intimated immediately, immediately intimated करना पड़ेगा हमें कि अगर कोई क्लेम है उसके बारे में, यानी हमें बताना पड़ेगा कि हाँ जी इसका क्लेम है, जल्दी से इंश्योरेंस कंपनी को बताइए, इंटीमेट कीजिए इमीडिएटली, ताकि वो चेक करके आपके क्लेम को जल्दी से इस चीज़ को ख़त्म कर दें। The employer should disclose the number of employees and their wages to avail the policy benefit. Employer को बताना पड़ेगा नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ कितने हैं, उसको वेजेस कितने मिल रहे हैं, और इससे ही जो इंश्योरेंस कंपनी है वो अपने प्रीमियम को कैलकुलेट करने में आसानी रखता है, यानी उसे आसानी हो जाती है कि कितना क्लेम बनता है और कितना बनना चाहिए।
In case of more than one insurance policy, अगर कहीं पे one more than one insurance policy, जैसे कि हम कहते हैं प्रिंसिपल कॉन्ट्रीब्यूशन, तो वहाँ पे जो लाइबिलिटी है वो डिस्ट्रीब्यूट करके या प्रिंसिपल ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशन का इस्तेमाल करके ही हम देखेंगे, यानी कितना कितना बनता है हर एक इंश्योरेंस कंपनी से क्लेम, उनको ऐड करके ही ऑर्गेनाइजेशन देगा। ठीक है जी। So these are the conditions जो आपने ध्यान में रखनी है Workmen Compensation policy का बेनिफिट लेने के लिए, Workmen Compensation policy का इस्तेमाल करने के लिए। ठीक है जी। तो वेरी इजी क्वेश्चन था, कोई इसमें नहीं मुश्किल है। तो इतने सारे पॉइंट्स हैं, कुछ भी आप लिख सकते हो, मैक्सिममली सेवन एट नाइन जितने भी आपको याद हो गए आप लिख सकते हो आसानी से। तो आज की वीडियो में बस इतना ही है दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी है, समझ आ गई है, वर्कमैन इंश्योरेंस पॉलिसी के बारे में कंडीशंस पता लग गई हैं, तो आज की वीडियो में बस इतना ही होगा। नोट्स आपको पता है आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलने वाले हैं, आप वहां से ले सकते हो। लिंक आपको उस चैनल का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में साथ में दे दिया गया है। आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही है। Thank you very much.